Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logic pathshala. तो आज है फ्रेंड्स संडे, आज हम कवर करेंगे इस वीडियो में weekly current affairs. तो लास्ट वीक के हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स कंप्लीट वीडियो को ज़रूर देखिएगा और वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम का लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में logic pathshala 16 नाम से। तो चलिए फ्रेंड्स आज की जो सेशन है उसको स्टार्ट करते हैं और आप लोग मुझे लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताइए फ्रेंड्स की टोटल क्वेश्चंस में से आपका क्या स्कोर रहा है और सभी क्वेश्चन को अच्छे से रिवाइज़ करें। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Who has been appointed as a deputy chief of the naval staff? नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नेवल स्टाफ के जो फ्रेंड्स अभी डेप्यूटी चीफ बने हैं उनका नाम है तरुण सोबती। तरुण सोबती जी ने रिप्लेस किया है वाइस एडमिरल संजय महिंद्रू को, जो कि 30 सितंबर को रिटायर हो गई। Next question, who has been recently been awarded the Spinoza prize related to climate change? हाल ही में जलवायु परिवर्तन से संबंधित स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? Right answer doctor Joyeeta Gupta को स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये अवार्ड जो है उनको क्लाइमेट चेंज की फील्ड में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा, जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में जो उनका योगदान रहा, उसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है। जोयिता गुप्ता जो है डच एनवायरमेंटल साइंटिस्ट हैं। अगला क्वेश्चन है, India's Aditi Ashok has created history by clinching a first ever medal in the women's individual event at the nineteenth Asian Games. तो अदिति अशोक ने एशियाई खेलों में महिलाओं की व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। वह किस खेल से संबंधित हैं? इनका संबंध है गोल्फ से। देखिए गोल्फ में कभी भी किसी वुमेन गोल्फर ने मेडल नहीं जीता है एशियन गेम्स में इससे पहले। तो अदिति अशोक ने मेडल जीता। अब यहाँ पूछ सकते हैं इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर मेडल, जो कि पहली बार वुमेंस इंडिविजुअल इवेंट में इंडिया का मेडल आया है एशियन गेम्स में। तो वेरी इंपॉर्टेंट, इसे मार्क करेंगे। मेडल भी पूछ सकते हैं, इनसे इनका संबंध किस फील्ड से है, कौन से स्पोर्ट्स से है, ये भी पूछ सकते हैं। Next question, who received the 2023 Shastra Ramanujan prize? 2023 का शास्त्र रामानुजन पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड किसे मिला है? रुइजियांग झांग को जो है इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बात करें कौन है ये, तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। गणित के क्षेत्र में रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन के लिए ये अवार्ड दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Teachers Day is observed on which day? विश्व शिक्षक दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो टीचर्स डे मनाया जाता है, देखिए वर्ल्ड टीचर्स डे की बात हो रही है, लेकिन इंडिया में अगर बात करेंगे तो इंडिया में तो फिफ्थ सितंबर को मनाते हैं, लेकिन वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जाता है फिफ्थ अक्टूबर को। दुनिया भर में देखिए टीचर्स की जो इम्पोर्टेंस है, जो उनका रोल है, देखिए उसके बारे में अवेयरनेस इस दिन बढ़ाई जाती है। सबसे पहली बार वर्ल्ड टीचर्स डे ऑब्जर्व किया गया था फिफ्थ अक्टूबर 1994 को। Next question, which edition of the Singapore India maritime bilateral exercise SIMBEX has concluded in Singapore? SIMBEX अभ्यास हुआ इंडिया और सिंगापुर के बीच में, इसका कौन सा एडिशन हुआ? थर्टीथ एडिशन। कहाँ पे एक्सरसाइज हुई? तो इसका वेन्यू हुआ सिंगापुर। इसमें देखिए इंडिया की तरफ से Indian naval ship Ranvijay Kavaratti, submarine Sindhu Keshari और एक long range maritime patrol aircraft P eight I ने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। Next, the World Bank has decided to maintain its growth forecast for India in the fiscal year 23-24 at what percent? वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत के लिए अपने विकास पूर्वानुमान को कितने प्रतिशत पर बनाए रखने का निर्णय लिया गया है? तो वर्ल्ड बैंक ने निर्णय कितना लिया है? 6.3%। Next, in October 2023 which union territory has achieved 100% villages ODF plus status? किस केंद्र शासित प्रदेश ने 100% गांवों को ओडीएफ प्लस का दर्जा हासिल कर लिया है? तो ये कर लिया है जम्मू कश्मीर। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने देखिए इसकी सराहना भी काफ़ी की है कि जम्मू कश्मीर के जो विलेजेस हैं वो 100% ओडीएफ फ्री हो गए हैं, उन्होंने स्टेटस जो है हासिल कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Prime Minister Modi ji has laid the foundation stone of development project worth more than 26,000 crore rupees in which state recently? Modi ji ने हाल ही में किस राज्य में 26,000 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी? तो कौन से स्टेट में रखी? आंसर छत्तीसगढ़। 24,000 करोड़ रुपए की लागत से यहाँ पे देखिए एक, अ, हाई जो एक स्टील प्लांट, एक इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट जो है बनाया जाएगा, जो प्रोड्यूस करेगा हाई क्वालिटी स्टील। ऑल्सो जो जगदलपुर रेलवे स्टेशन है उसका अपग्रेडेशन यानी उसकी आधार उसका जो है उसको एक तरीके से अपग्रेड किया जाएगा, नई नई सुविधाएं वहाँ पे की जाएंगी। तो काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं छत्तीसगढ़ स्टेट में शुरू होंगे।
Next question, which bank is partnered with Sahi Bandhu to launch a doorstep gold loan facility? किस बैंक ने डोर स्टेप गोल्ड लोन सुविधा शुरू करने के लिए साही बंधु के साथ साझेदारी की है? तो ये पार्टनरशिप जो है अभी रिसेंट की है कर्नाटक बैंक ने। इससे क्या है, देखिए बैंक जो है अपने कस्टमर्स के डोर स्टेप पे ही उनको गोल्ड लोन जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड करने में एबल होगा। तो अब कस्टमर को बैंक जाने की ज़रूरत नहीं होगी, उनके घर पर ही उनको सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। Next, which cricket legend has been appointed by ICC has, as the global ambassador of ODI World Cup 2023? तो ODI World Cup शुरू हो चुका है, फिफ्थ अक्टूबर को देखिए ये स्टार्ट हो गया था। और इसी के वैश्विक राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर सचिन तेंदुलकर को। Next, how many scientist were jointly awarded the Nobel Prize in Chemistry for the year 2023? रसायन विज्ञान में कितने वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो तीन वैज्ञानिकों को मिला है केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज़। इनका नाम देखिए क्या है, बावेंडी, लुइस ई ब्रूस, एलेक्सी इकिमोव। तो इन्हें मिला है for the discovery and synthesis of quantum dot. Quantum dot की खोज और संश्लेषण के लिए इन्हें जो है केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया है। Next, India's Parul Chaudhary has won the gold medal in the Asian Games. तो पारुल चौधरी ने कौन सा मेडल जीता, ये भी याद रखेंगे, gold medal. She is related to which sport? इनका संबंध किससे है? स्टीपल चेस से। तो पारुल चौधरी ने वुमेन्स की 5000 मीटर जो स्टीपल चेस जो रेस हुई थी उसमें जीता गोल्ड मेडल। और ये इनका एशियन गेम्स में सेकंड मेडल है, क्योंकि इससे पहले इन्होंने वुमेन्स की ही 3000 मीटर स्टीपल चेज रेस में सिल्वर मेडल जीता था। उसके बाद 5000 वाली रेस में इन्होंने कौन सा मेडल जीता? Gold medal. अगला क्वेश्चन है, which team won the men's trap event team that secured gold in the nineteen Asian Games? उन्नीसवें एशियाई खेलों में पुरुषों की ट्रैप स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली टीम कौन सी थी? तो गोल्ड मेडल जीतने वाली टीम थी इंडिया की टीम। और इंडिया की टीम में इसमें कौन-कौन से थे? तो मेंस की ट्रैप इवेंट में थे क्यानन चेन्नई, जोरावर सिंह संधू, पृथ्वीराज तोंडाईमान। तो ये ट्रैप इवेंट, मेंस की ट्रैप इवेंट टीम है जिन्होंने कौन सा मेडल जीता है? Gold medal. Next देखिए तजिंदर सिंह तूर, इन्होंने भी जीता है इंडिया के लिए गोल्ड मेडल एशियन गेम्स में। He is related to which sport? तो इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? तो इनका संबंध है शॉटपुट यानी गोला फेंक से। तजिंदर सिंह तूर ने इंडिया का second track and field gold medal जीता था इवेंट में।
Next, who has won Singapore's first Asian Games athletic gold medal for almost 50 years in the women's 200 metre final in Hangzhou? तो एशियन गेम्स जो हांगझाऊ में हो रहे हैं, देखिए हांगझाऊ में हुए हैं, महिलाओं की 200 मीटर फाइनल में लगभग 50 वर्षों में सिंगापुर का पहला एशियाई खेल में एथलेटिक्स स्वर्ण पदक किसने जीता? तो ये इंडियन ओरिजिन है वैसे तो, लेकिन इनका नाम याद रखेंगे Shanti Pereira. Next, which country signed MOU to boost investment and collaboration in industry? उद्योग में निवेश और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किन देशों ने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो ये समझौता हुआ है इंडिया और यूएई के बीच। इंडिया की तरफ से पीयूष गोयल और यूएई की तरफ से डॉक्टर सुल्तान अल जबीर ने इस एमओयू पे साइन किया। Next, which country will host the G twenty parliament speaker summit? कौन सा देश जी ट्वेंटी संसद अध्यक्ष शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? सही आंसर है इंडिया जो है फ्रेंड्स इसे होस्ट करेगा। इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा India International Convention and Expo Centre में, जो कि है न्यू दिल्ली में। Next question, who become the first women to receive Global Indian Award? Global Indian Award पाने वाली पहली महिला कौन बनी? राइट आंसर है सुधा मूर्ति। सुधा मूर्ति के एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन के लिए, जो लिटरेचर फिलेंथ्रोपी में उनका एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन रहा, जो भी उनका असाधारण योगदान रहा, उसके लिए उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। Next question, who launched Navy's updated indigenous programme Swavlamban 2.0? तो स्वावलंबन 2.0 जो है ये लॉन्च किसने किया है? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने जो है इसे लॉन्च किया है। ये दो दिन का सेमिनार है जिसे Naval Innovation and Indigenisation Organisation ने जो है इसको एक तरीके से सेमिनार को ऑर्गेनाइज किया है। और कहाँ पे हो रहा है? न्यू दिल्ली में। Next, Basohli Pashmina is one of the oldest traditional handicraft in the state of Jammu Kashmir on which district? तो किस डिस्ट्रिक्ट का है? देखिए ये बसोहली पश्मीना जम्मू कश्मीर के, जिसे अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है, तो इसे मिला है, ये है कठुआ डिस्ट्रिक्ट के। तो जम्मू कश्मीर के कठुआ डिस्ट्रिक्ट से काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है वहाँ का बसोहली पश्मीना। इससे काफ़ी ज़्यादा देखिए प्रोडक्ट जैसे कि इससे शॉल इस, इससे बनाई जाती है, जैसे कि मफलर्स, ब्लैंकेट, बास्केट। तो ये बहुत ही एक्सट्रीम सॉफ्ट और बहुत ही फाइन लाइट वेट होता है और इसको अभी हाल ही में इस प्रोडक्ट को मिला है जीआई टैग।
Next, who is the chairman of State Bank of India, जिनका टेन्योर एक्सटेंड किया गया, यानी जिनका जो कार्यकाल है वो अगस्त 2024 तक बढ़ा दिया गया है। तो क्या क्या नाम है उनका? दिनेश खारा। एसबीआई की बात करें तो एसबीआई की स्थापना हुई फर्स्ट जुलाई 1955, हेडक्वार्टर एसबीआई का है मुंबई में। Next question, the Norway Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize. देखिए नोबेल शांति पुरस्कार अगर बात करें 2023 का, ये किसे दिया गया है? नरगिस मोहम्मदी को। नरगिस मोहम्मदी जो है फ्रेंड्स, इन्हें मिला है for her fight against the oppression of women in Iran. तो ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ उनकी जो लड़ाई रही, ऑल्सो सभी के लिए जो है उन्होंने, उन्होंने सभी के ह्यूमन राइट्स और सभी की फ्रीडम के लिए जो फाइट की, उसी के लिए उनको मिला है नोबेल शांति पुरस्कार। इससे पहले देखिए ये फिजियोलॉजी और मेडिसिन में किसे मिला था? Katalin Kariko and Drew Weissman को। फिजिक्स में मिला Pierre Agostini, Frank Rosque, N A L Lhuillier को। केमिस्ट्री की बात हो गई, लिटरेचर की बात करें तो अवार्ड किसे मिला? जॉन फोसे को। Next question, who received Bal Sahitya Puraskar in Manipuri language? Manipuri भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? तो ये अवार्ड किसे मिला है? दिलीप नोंगमेथम को। इनकी बुक का नाम याद रख लेंगे क्योंकि लिटरेचर अवार्ड है तो बुक का नाम स्पेशली पूछ सकती हैं, इबेमा अमासुंग नगाबिम्मा। तो इस बुक के लिए उन्हें मणिपुरी लैंग्वेज में बाल साहित्य पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट, किस कंट्री ने रिसेंटली लॉन्च किया अपना latest remote sensing satellite Yaogan 3304 into space? तो ये जो उपग्रह है ये अंतरिक्ष में अभी किसने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है चीन कंट्री ने। चाइना ने इसे नॉर्थ वेस्ट चाइना के जीक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से इसको लॉन्च किया। इसको यूज़ किया जाएगा देखिए साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट के लिए, land resource survey, crop yield estimate, disaster prevention, relief work. तो भूमि संसाधन सर्वेक्षण, फसल उपज अनुमान, आपदा रोकथाम और राहत कार्यों के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। इस सैटेलाइट को चाइना के Long March four C carrier rocket से लॉन्च किया गया है। कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और यहाँ पे युआन। प्रेसिडेंट है यहाँ के Xi Jinping. Next question, Prime Minister Narendra Modi ji has inaugurated the country's first hitech sports training centre for Divyangjan in which city? Modi ji ने किस शहर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले उच्च तकनीक खेल प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया है मोदी जी ने ग्वालियर शहर में। इस इनिशिएटिव का, इस पहल का उद्देश्य है कि जो दिव्यांगजन हैं उनको भी स्पोर्ट्स में इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना, साथ ही में उनके टैलेंट को एनहेंस करना और वो अलग-अलग स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करें तो उनको प्रोत्साहित करना ही इसका मेन उद्देश्य है।
Next, who has been reappointed as CEO of the Unique Identification Authority of India? तो यूडीआई के सीईओ के रूप में पुनः किसे नियुक्त किया गया है? तो पुनः अपॉइंट हुए हैं अमित अग्रवाल। इनका जो एक्सटेंशन है यानी इनका जो टाइम ऑफ पीरियड है वो अब 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। अमित अग्रवाल 1993 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं छत्तीसगढ़ कैडर से। Next question, who won the Nobel Prize in literature 2023? So literature यानी साहित्य में नोबेल पुरस्कार किसने जीता? जॉन ओलाफ फोस, इन्होंने जीता है साहित्य में नोबेल पुरस्कार। Next, India's Annu Rani has won the gold medal in the Asian Games. She is related to which sport? तो अनु रानी जो है इनका संबंध किससे है? जावलिन थ्रो से है। और देखिए एशियन गेम्स की हिस्ट्री में पहली ये वुमेन बनी है जिन्होंने जावलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है, तो इसे इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। इनका जो थ्रो रहा था वो था 69.9 थ्रू 92 मीटर का जो बेस्ट थ्रो था, इसी के साथ इन्होंने जीता एशियन गेम्स में कौन सा medal? Gold medal. Next, Indian player Jyothi Surekha Vennam and Praveen Ojas Deotale has won the gold in the mixed team event at the Asian Games. इनका संबंध देखिए कौन से स्पोर्ट्स से है? तो इनका संबंध जो है फ्रेंड्स ये है आर्चरी से। तो आर्चरी का जो मिक्स्ड टीम इवेंट हुआ था इसमें इन्होंने जीता गोल्ड मेडल। वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि काफ़ी अच्छे मेडल्स आए हैं इंडिया के, तो एग्जाम में पूछ सकते हैं। Next, who has been appointed as the new director general of the Border Road Organisation? सीमा सड़क संगठन के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है रघु श्रीनिवासन, ये अपॉइंट हुए हैं और ये ट्वेंटी एट्थ नंबर के डायरेक्टर जनरल बने हैं बीआरओ की। Next question, which of the following team has won the Irani Cup 2023? किस टीम ने ईरानी कप 2023 जीता? तो ये टाइटल जीता है रेस्ट ऑफ इंडिया ने। रेस्ट ऑफ इंडिया ने इसमें किसे डिफीट किया? सौराष्ट्र की टीम को, और ये रेस्ट ऑफ इंडिया का 30वां ईरानी कप टाइटल है। अगला क्वेश्चन देखिए, javelin thrower Neeraj Chopra has won the gold medal at the Asian Games with a throw dash. कितने मीटर की थ्रो के साथ इन्होंने एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता? तो ये भी याद रखेंगे नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड, और इनका थ्रो रहा था 88.88 मीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे, विश्व पशु कल्याण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे मनाया जाता है फोर्थ अक्टूबर को, और इसका उद्देश्य होता है दुनिया भर में एनिमल्स के वेलफेयर के लिए, उनके कल्याण के लिए जो वेलफेयर स्टैंडर्ड्स हैं उसमें इम्प्रूव करना, उसमें अवेयरनेस लेके आना। फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व हुआ था ट्वेंटी फोर्थ मार्च 1925 को, इसे ऑर्गेनाइज़ किया था नेचर वॉच फाउंडेशन ने। इस बार इसकी थीम क्या रही? ग्रेट और स्मॉल, लव देम ऑल, छोटे हों या बड़े हों सभी से प्यार करें।
Next, India and which country have recently signed a social security agreement? अभी इंडिया और किस कंट्री ने देखिए सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी इंडिया और अर्जेंटीना के बीच ये समझौता हुआ है। इंडिया की तरफ से दिनेश भाटिया जो कि इंडिया के एम्बेसडर हैं अर्जेंटीना में, और अर्जेंटीना के foreign affair minister Santiago Cafiero के बीच ये जो एमओयू है, ये जो ये एग्रीमेंट है, ये साइन हुआ है। Next question, the fourth edition of Indo Latin America cultural festival organised in which city? इस फेस्टिवल को Indian council for culture relation ने ऑर्गेनाइज किया है, कौन से शहर में? तो इसका आयोजन किया गया है फ्रेंड्स न्यू दिल्ली में। तीन कंट्रीज़ के टोटल 34 आर्टिस्ट ने इसमें फा-, इस दो दिन के फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया और तीन कंट्रीज़ कौन सी? Colombia, Ecuador and Chile. Next question, India will host the which edition of Pacific Asia Travel Association Travel Mart at Pragati Maidan in New Delhi? Bharat जो है दिल्ली के प्रगति मैदान में Pacific Asia Travel Association Travel Mart के किस संस्करण की मेज़बानी करेगा? तो भारत जो है इसके 46 एडिशन की मेज़बानी करेगा। Next question, which state और UT's government had introduced a 15 point winter action plan to tackle air pollution in the upcoming winter season? आगामी सर्दियों के मौसम में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए 15 सूत्रीय शीतकालीन कार्य योजना शुरू किसने की है? तो इस, इस कार्य योजना को शुरू किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। मेन इसका पर्पस यही है, देखिए जो पोल्यूशन है वहाँ पर उसको टैकल करना, साथ ही में जो एयर क्वालिटी है दिल्ली की उसे इम्प्रूव करना। Next, Nitin Gupta has been reappointed as chairman of which of the following? तो नितिन गुप्ता किसके अध्यक्ष के रूप में पुनः नियुक्त किए गए हैं? तो ये अगेन अपॉइंट हुए हैं सीबीडीटी के चेयरमैन पद के लिए। नितिन गुप्ता जो है 1986 बैच के आईआरएस ऑफिसर हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। अगला क्वेश्चन है, K N Madhusudanan has been appointed part time chairman of which bank? तो के एन सुधर मधुसूदनन किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त किए गए? Right answer Dhanlaxmi bank. Dhanlaxmi bank जो है इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई 14 नवंबर 1927, हेडक्वार्टर इसका है त्रिशूर में। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a new MD and CEO of South Indian Bank? South Indian Bank के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है पी आर शेषाद्री अपॉइंट हुए हैं। इन्होंने सक्सीड किया है मुरली रामकृष्णन को। साउथ इंडियन बैंक की स्थापना हुई थी 1929, हेडक्वार्टर है त्रिशूर केरला में। चेयरमैन है Salim Gangadharan, MD CEO appoint हुए हैं पी आर शेषाद्री और इस बैंक की टैगलाइन है experience next generation banking.
Next question, what is the name of the mascot for the ICC Cricket World Cup 2023? ICC cricket विश्व कप 2023 के शुभंकर का नाम क्या है? तो इस बार जो मैस्कॉट है उसका नाम है ब्लेज एंड टोंक। ब्लेज जो है ये फीमेल मैस्कॉट है और टोंक जो है ये है मेल मैस्कॉट। तो दो मैस्कॉट के इस बार जो है वो चुने गए हैं। आईसीसी की बात करें इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, तो इसकी फॉर्मेशन हुई 15 जून 1909, हेडक्वार्टर्स का है दुबई में। चेयरमैन है ग्रेग बार्कले, डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा, सीईओ हैं Geoff Allardice. Next, India has won the gold medal in the men squash team event after beating which country at the Asian Games 2023? तो भाई देखो, इंडिया ने स्क्वैश टीम में कौन सा मेडल जीता? याद रखेंगे स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल जीता। किस देश को हराकर? तो इंडिया ने पाकिस्तान को हराकर जो है जीता अपना स्क्वैश टीम में गोल्ड मेडल। ये स्क्वैश में इंडिया का दूसरा जो है गोल्ड मेडल रहा है। इससे पहले 2014 में एशियन गेम्स में इंडिया ने स्क्वैश में जीता था गोल्ड मेडल। नेक्स्ट, इंडिया के मुरली श्रीशंकर ने सिल्वर मेडल जीता है मेंस की लॉन्ग जंप इवेंट में। उनकी बेस्ट जंप कितने मीटर की रही थी? 8.19 मीटर की। तो अपनी बेस्ट जंप के साथ इन्होंने जीता एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल। चाइना के जो वांग जियानन थे उन्होंने 8.22 मीटर्स के साथ इसमें जीता गोल्ड मेडल। अगला question, the women's team of Sanjana Bathula, Karthika Jagadeeswaran, Hiral Sadhu और आरती कस्तूरी राज, इन्होंने किस स्पोर्ट्स इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज मेडल मतलब इन्होंने जीता कांस्य पदक, तो इन्होंने रोलर स्केटिंग में जीता कांस्य पदक। अगला question, international day of older person is observed on which day? अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है फर्स्ट अक्टूबर को। इस दिन का मेन पर्पस क्या है? देखिए, इसका उद्देश्य है कि जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनका जो इनवैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन है उसको रिकॉग्नाइज़ करना और उनके सामने जो भी चैलेंजेस आते हैं उसको हाईलाइट करना, इसका इस दिन का मेन उद्देश्य है। 14 दिसंबर 1990 को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने ऑफिशियली डेजिग्नेट किया था जिस इस दिन को। इस दिन की थीम रही fulfilling the promises of the universe declaration of human right for older persons across generations. अगला क्वेश्चन देखिए, which country has recently unveiled its first domestically made submarine named the Haikun? Haikun जो है सबमरीन का नाम है और इसे किस देश ने इसका अनावरण किया है? इस सबमरीन का अनावरण किया है ताइवान ने। इसका उद्देश्य क्या है? देखिए, सबमरीन को लॉन्च करने के पीछे तो इसका उद्देश्य है कि अगर मान लीजिए इन फ्यूचर पॉसिबली चाइना का अटैक हो जाता है, जो कि ताइवान पे हमेशा देखिए खतरा बना रहता है, तो उसके खिलाफ अपनी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए ताइवान ने जो है इसे लॉन्च किया है।
अगला question, India secured which rank in global innovation index 2023? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत ने कौन सी रैंक हासिल की? तो इंडिया ने रैंक हासिल करी है 40। ये इस बार 16 एडिशन है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स का। टॉप पे कौन है? स्विट्ज़रलैंड, और इसे पब्लिश किया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, South South knowledge sharing series conference organised by which of the following? दक्षिण दक्षिण ज्ञान साझाकरण श्रृंखला सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है फ्रेंड्स वर्ल्ड बैंक के द्वारा, और इस कॉन्फ्रेंस की थीम रही digital public infrastructure the India story. अगला question, union minister home minister Amit Shah chaired the thirty first meeting of the northern zonal council held in which city? Amit Shah ने किस शहर में आयोजित उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की 31वीं बैठक की अध्यक्षता की? तो इस बैठक का आयोजन किया गया था अमृतसर में। Next, prime minister Modi ji has laid the foundation stone for the Akashvani Dahod FM relay station project in which state? Modi ji ने किस राज्य में Akashvani Dahod FM relay station परियोजना की आधारशिला रखी? तो इस परियोजना की आधारशिला जो है वो रखी है गुजरात स्टेट में। Next, which state has achieved 100% ODF plus coverage under the flagship Swachh Bharat mission programme recently? अभी हाल ही में देखिए स्वच्छ भारत प्रोग्राम, अ, कार्यक्रम के तहत 100% खुले में शौच मुक्त प्लस कवरेज किसने हासिल किया है? तो अभी ये कवरेज हासिल किया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। Next question, which bank has been appointed Manish Jain as the new country head of wholesale banking? किस बैंक ने मनीष जैन को थोक बैंकिंग का नया प्रमुख नियुक्त किया है? तो इन्हें नियुक्त किया है यस बैंक ने। मनीष जैन ने सक्सीड किसे किया है? रवि थोटा को। अगला question, who has been appointed as a new chairman of the media research users council India? Media research council, uh, user council India के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए चेयरमैन जो है फ्रेंड्स कौन अपॉइंट हुए हैं? शैलेश गुप्ता। शैलेश गुप्ता ने रिप्लेस किसे किया है? शशिधर सिन्हा को। Media research users council India की स्थापना कब हुई? 1994 में। अगला क्वेश्चन है, इंडिया की रोशिबिना देवी नायरेम ने वुमेन्स की 60 केजी कैटेगरी में जीता silver medal. She is related to which sport? तो इनका संबंध जो है फ्रेंड्स वुशु से है, और इन्होंने कौन सा मेडल जीता ये भी याद रखेंगे। तो इन्होंने जी है एशियन गेम्स में जीता है सिल्वर मेडल।
Next question, which country won gold in 10 metre air pistol event in Asian game? एशियाई खेल 2023 में 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता? तो फ्रेंड्स स्वर्ण पदक जो है किस टीम ने जीता? इंडिया ने। और जो इंडिया की, अ, 10 metre air pistol team event में जो टीम थी उनमें कौन-कौन प्लेयर थे? सरबजोत सिंह, अर्जुन सिंह चीमा एंड शिव नरवाल। और शूटिंग में इंडिया का ये 13वां मेडल रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who won the mixed double final tennis match at the nineteenth Asian Games in Hangzhou China? तो हांगझाऊ चाइना में 19वें एशियाई खेलों में मिश्रित युगल फाइनल टेनिस मैच किसने जीता? तो मिक्स्ड डबल जो फाइनल टेनिस मैच है ये जीता है इंडिया के रोहन बोपन्ना एंड रुतुजा भोसले ने। तो यहाँ पे आंसर होगा option B is the right answer. तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे आज के जो weekly current affairs के क्वेश्चंस थे कवर होते हैं। आज हमने weekly current affairs क्वेश्चन में कवर किए हैं 57 क्वेश्चंस। तो अब आप अपना स्कोर बता दीजिए कि 57 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन आज सही किए हैं। तो इसी के साथ आज का इस सेशन यहाँ पे एंड करती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.